संस्कृतियों का गढ़ कहे जाने वाले भारत विश्व में अपने धार्मिक रीति रिवाजों के लिए भी प्रसिद्ध है। अलग अलग धर्म वाले इस देश में अनेक धार्मिक स्थल मौजूद हैं जो पूरे देश में फैले हुए हैं। दुनिया में आस्था का केंद्र माने जाने वाले भारत में केरल एक ऐसा राज्य है जहां बाल गोपाल की एक अद्भुत मंदिर है जिसमें एक विचित्र रहस्य जुड़ा है। मान्यता है कि इस मंदिर में बाल गोपाल की मूर्ति है जो भूख से व्याकुल रहती है। अगर आप उनको समय से भोग नहीं लगाते तो उनकी स्थापित मूर्ति पतली होने लगती है। आइए इस मंदिर से जुड़ी जरूरी बातें जानते हैं। बाल गोपाल का यह मंदिर बहुत ही चमत्कारी और आस्था का केंद्र माना जाता है। इस मंदिर के दर्शन के लिए जगह जगह से लोग आते रहते हैं। yashoda नंदन का ये baal gopal mandir केरल राज्य के कोट्टायम जिले के इलाके में स्थित है। इस मंदिर की अलग बात यह है कि गोपाल की मूर्ति को बहुत भूख लगती है। समय से भोग नहीं दिया गया तो मूर्ति पतली होती जाती है। करीब 1500 साल पुराने इस मंदिर में भगवान कृष्ण को 10 बार प्रसाद खिलाया जाता है। कहा जाता है कि प्लेट में रखा हुआ प्रसाद धीरे धीरे कम होने लगता है। धार्मिक मान्यता है कि जब भगवान ने कंस को मारा था तब उन्हें बहुत भूख लगी थी और तब से भगवान की मूर्ति यहाँ भूख से व्याकुल रहती है। अगर भगवान को खाना देने में जरा सी भी देरी हुई तो मूर्ति अपने आप दुबली होनी शुरू हो जाती है। हर मंदिर के खुलने और बंद करने के अपने समय होते हैं। ठीक वैसे ही केरल के इस बाल गोपाल का मंदिर है। मान्यता है कि भगवान कृष्ण की मूर्ति सिर्फ 2 मिनट के लिए सोती है। पुजारी को मंदिर की चाबी के साथ कुल्हाड़ी भी दी जाती है। इसकी वजह है अगर चाबी से कपाट का ताला ना खुले तो उसे तोड़ देने की अनुमति उसके पास होती है। इस प्रथा का सालों से निवारण किया जा रहा है। इस मंदिर की खास बात यह है कि जब ग्रहण लगता है तब इस मंदिर के कपाट खुले ही रहते हैं। अगर आपके आसपास भी ऐसा कोई चमत्कारी मंदिर है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए देखते रहे the ground news.